सब्सक्राइब कीजिए रमन क्लासेश यूट्यूब चैनल को और बिल आइकन को दबाएं हमारे नई वीडियो के अपडेट पाने के लिए कैसे हैं आप लोग रमन क्लासेश में आपका फिट से एक बर स्वागत है जैसा कि जारखन SSC का अभी न्यू वेकेंसी आया है आपका इसमें की टोटल पोस्ट 265 पोस्ट है और ये आपका है जारखन इस्टेट फिल्ड करलक लिमिटेड कम्पेटिटिव एक्जामनेशन 2017 तो आज हम लोग इसी समझ में बात करेंगे कि उसका क्वालिफिकेशन क्या है एज कितना है फी कितना है और उसका सिलेवस क्या है तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं तो चलिए सबसे पहले हम लोग नौटीस देख लेते हैं तो सबसे पहले देखे ये नौटीस है आपका तो इसमें बोला गया है आपका कि जार्खंड राज छेत्री लिपिक समहारालय सहित सिमीत परत्योगता परिच्छा के अधिन योजना सहवित विभाग के तहत राज कोशागरों में निम्नवर्गी लिपिक विभिन समहारालय संभग के अंतरगत निम्नवर्गी लिपिक एवंग स्वास्त किस्षा शिक्छा एवंग परिवार कल्यान विभाग के नियंतरन अधिन यह आपका नोटीस है जिसमें कि आपका 265 रिक्ट पदों का विग्यापन संख्य आपका 112000 डिटेल जो है ब्रॉचर उसको आपका किलियर हो जाएगा चलिए जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यह आपका नोटीस है तो जिसमें कि आपका जार्खंड राज्य छेत्री लिपिक देखें समारालय सहित सिमित परतियोगता परीच्छा जो इसका जो ऑनलाइन जो आवेदन यह इसके लिए आमंत्रित किये जा रहे हैं जिसका कि आपका ऑनलाइन का जो दिनांक है आपका पांच तीन 2018 से चार चार 2018 तक आपका फॉर्म इसमें भरा जाएगा चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कितना कितना आपका सीट है देखिए यहां पर सीट जो है वह आपका जीलावाई से निकला हुआ है निम्ल वर्ग कि लिपिक कोशागार में आपका यह आपका देखिए इसमें टोटल आपका 33 सीट है इसके अंतरकत आपका अनुसुचित जाती यह सब आपका सीट है उसके बाद इसी के अंतरकत आपका कौ में देखिए आपका स्वास चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्यान विभाग से निकला हुआ इसमें तो इसमें आपका देखिए total seat आपका 85 seat है तो इतना आपका seat है तो उस हिसाब से चलिए हम लोग देख लेते हैं आब हम लोग qualification देख लेते हैं कि कौन-कौन इसको form को भर सकते हैं क्योंकि यह आपका Limited है तो चलिए आप हम लोग इसका पातरता की सर्ते यह देखें यह आपका सिमीद प्र्तियोगता पषिछा के माध्यम से समुध गौह के पद पर यह आपका इसमें दिया गया है सब्सब्से पहले मैं आपको इसमें की लीर सब्लियर करतीह नहींBe का इसमें आप देख सकते हैं इसमें आपका पातरता दे दिया गया है जिससे देखिए यहां पे आप इसको देखेंगे तो पता चलेगा आपको देखें इसमें लिख दिया है कि सिमीत परत्युक्ता परिच्छा में समलित होने के लिए समंदित विभागों के विभिन कारिया वालों, शमहराले में कारेयत समुख़ो के कर्मियों के लिए पातरता निम्रवत होगी, मतलब इसमें बोल दिया है कि जो आप शुआ के लिए यह आपका एकजाम है, पर चल्ये हम लोग इसमें देख लेतं हैं, और भी समें किलियर कर दिया है, वह भी किलियर के सें अवेदन क यह सब चीज है मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा वहां से आप लोग डाउनलोड इस विवर्णिका को कर सकते हैं और इसको आराम से पढ़िए इसमें आपको पता चलेगा चलिए और हम लोग कुछ-कुछ बात हैं देख लेते हैं इसमें क्या-क्या है तो आब हम लोग देख लेते हैं इसका कि इसके लिए योगेता जो आपका रखा गया है निम्न वर्गी लिपिक इसमें आपका दिया हुआ है बेतन मान जो दिया हुआ आपका 5200 से लेकर के 2200 तक यह दिया हुआ ग्रेट पे आपका उनिस सोर दिया होगा है आपका सेक्षनिक योग्यता में आपका देखिए इंटरमेडियेट या फिर पलस्टू आपका उतिर्ण होना है पॉसल एवंग अनिक परसिक्षन में आपका हिंदी टंकन में 25 सब्द परती मिनट की गति से 250 सब्दों को 10 मिनट में कंप्यूटर पे तंकित करना होगा यह सब आपका उसमें पातरता है चलिए आगे आपका है इसमें आयू सीमा देखिए इसके लिए आयू सीमा जो है वो नहीं रखी गई है उसमें आपका लिख दिया है क्यूकि विज्यापन जो है आपका सिमित परत्योक्ता परिक्षा के माध्यम से भरी जानी है तो इसलिए इस परिक्षा में सामिल होने के लिए अभ्यारतियों की कोई अधिक्तम उम्रसिमा नहीं है चलिए अब हम लोग देख लेते हैं इसका पाठिकरम क्या है तो देखिए इसमें आपका परिक्षा का स्वरूप दो चर्णों में ली जाएगी पर्थम चरण में जो होगा वह आपका लिखित परिक्षा होगी द्वीती चरण में टंकन जांच होगी तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या एक्जाम आपका इसमें होगा तो देखे परिच्छा का चरन जो है पर्थम चरन लिखित परिच्छा दो घंटे का होगा एक सो माग का दुविती चरन जो होगा टंकन जांच दस मिनट चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं देखे इसमें आपका परिच्छा का विषय दिया हुआ है आपका पांच विषयों पर आपका इसमें एक्जाम होगा जिसमें सारे जो हैं वो सब्जेक्टिव हैं चलिए आगे हम लोग और कुछ देख लेते हैं चलिए देखिए इसमें दिया हुआ है आपका कि निमलिखित उपखंडों में देखिए आपका जो एक नमर जो है आपका इसमें उपखंड में इसमें आपका उपजेक्टिव होगा देखिए परिच्छा जो सुल्क है आपका 800 रूपिय है परिच्छा सुल्क और इसमें जो ह है अनुषित जन जाती अनुषित जाती क्या भियारतियों के लिए आपका 200 रुपया है तो यह आपका फी है कुछ इंपोर्टेंट जो डेट है online form जो फिलप होगा आपका 53 से होगा पांच मार्च से होगा और 4 4 तक होगा आपका online form और इसका जो अंतिम्तिति जो जो होगा आपका चार चार दिया हुआ है आपका यह आपका अंतिन्तिति है तो चलिए और मैं एक इंपॉर्टेंट डेट आप लोगों को बता देता हूं इसका जो एक्जाम जो होगा वह आपका मई 2018 में हो सकता है यह संभावित तिथी यह बताया गया है इसमें तो चलिए म आपका कुछ इनफॉर्मेशन इस रिलेटेट और भी कुछ आता है नौटीस कुछ भी आपका वेकेंसी रिलेटेट या कोई नौटीस आएगा तो आप लोगों के साथ हम जरूर सेयर करेंगे आप लोग हमारे चैनल के साथ ऐसे ही बने रही है जो सस्क्राइब नहीं किये ह वो सस्क्राइब कर लें और लाइक, शेयर, कॉमेंट करना न भूलें थैंक यू